हेलो एवरीवन, मैं हूं अनुराग और आप मेरे साथ देख रहे हैं learning lab चैनल। तो जो आज का हमारा वीडियो होने वाला है वो keying के ऊपर होने वाला है और बेसिक composting के ऊपर होने वाला है, कैसे आप composting कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक बार मैं यहाँ पे वे मेरा इनपुट है और यहाँ पे आउटपुट की बात करें तो कुछ इस तरीके का हम एक आउटपुट आज लेके आने वाले हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ आपका जो फाइनल आउटपुट हो वो कैसे दिखेगा और इसमें हमें क्या-क्या काम करने पड़ेंगे। तो कुछ जो हमारा आउटपुट होगा कुछ इस तरीके का आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा, जैसा कि अभी आपको नजर आ रहा होगा। कुछ हम एक ऐसा आउटपुट लेके आए, इनपुट कुछ इस तरीके का रहेगा, आउटपुट कुछ इस तरीके का हम लेके आएंगे। यहाँ पर बात करें तो एक एक हेयर डिटेल्स को यहाँ पे हमें रिकवर करना पड़ेगा। कैसे करेंगे सारा ये सब कुछ हम देखने वाले हैं आज के इस वीडियो में। एक चीज़ यहाँ पे और बता दूं, जो हमारी स्क्रिप्ट होने वाली है कुछ इस तरीके की आपकी स्क्रिप्ट होने वाली है। तो मैंने बहुत ही नीट एंड क्लीन और जितनी छोटी से छोटी स्क्रिप्ट हो सकती थी उतनी करने की कोशिश की है, जिससे आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जो ये फुटेज है मैं कुछ फ्रेम्स आपके लिए डाल दूंगा जिससे आप इसकी प्रैक्टिस कर पाएंगे, कैसे प्रैक्टिस करना है वो आप देख पाएंगे इसको। और देखिए इसके सबसे पहले अगर देखें तो हमने यहाँ पे कुछ क्लीन अप वर्क करा हुआ है, ओके। इसके बाद हमने डीनॉइसिंग किया है। ये मेरा पूरा keying का सेटअप है, यहाँ पे मैंने despill किया है और ये मेरा बैकग्राउंड है और यहाँ पे हमने लाके इसको मर्ज किया है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें क्लियर करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो ओरिजिनल फुटेज है कुछ इस तरीके की हमारी दिखने वाली है। तो इसको कैसे करेंगे, कैसे करेंगे स्टेप बाय स्टेप सब कुछ देखना है हमें। तो मैं क्या करता हूँ, ये तो हमारी स्क्रिप्ट है ये जिस पे हमने काम करा हुआ है। मैं क्या करता हूँ, एक नया nuke ओपन करता हूँ, वहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ आप कैसे शॉर्ट को स्टार्ट करना है और कैसे कंप्लीट करना है यहाँ पे। तो चलिए एक नया nuke ओपन करते हैं और आगे बढ़ते हैं। ओके, तो यहाँ पे एक हमने नई nuke की फाइल ओपन कर ली हो, जैसा आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे हमने अपना जो यहाँ पे फुटेज है ओरिजिनल वो लेके आ गए हैं, उसके साथ में हम लेके आ गए हैं अपना बैकग्राउंड। जो हमारा कुछ बैकग्राउंड है कुछ इस तरीके का बैकग्राउंड होने वाला है जिसको हमें रिप्लेस करना है वहाँ से। तो इनके कलर में डिफरेंसेस है, कैसे मैच करेंगे क्या करेंगे वो तो हमें करना ही है। सबसे पहले अपने शॉट को स्टार्ट करने के पहले आपको कर लेनी है प्रोजेक्ट सेटिंग। तो डबल क्लिक करें, जो मेरी शॉर्ट की फ्रेम रेंज है जीरो टू वन थर्टी है, तो मुझे यही फ्रेम रेंज रखनी है। जो हमारा एस्पेक्ट रेशियो होने वाला है four zero nine six two one two one six zero का होने वाला है। तो यहाँ पे आपको आना है, प्रेस करना है एस, एस प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे जो प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट सेटिंग <clears throat> का पैनल है वो मिल जाता है। सबसे पहले मैं फ्रेम रेंज इसके सेट करता हूँ, वन टू थर्टी का हमारा फ्रेम रेंज होने वाला है, तो फ्रेम रेंज हमने सेट कर लिया। उसके बाद में हमें इसका एस्पेक्ट रेशियो सेट करना है। तो यहाँ पे आना है, आपको ये वैल्यू यहाँ पे सर्च करनी है। जस्ट लाइक यहाँ पे जो फोर को फोर के डी सी पी की वैल्यू है वो यहाँ पे पुट कर देनी है। तो मैंने ये कर लिया है, वन प्रेस करते हैं, ऐसा कुछ कर लेते हैं, ये हमारा हो गया है। तो अभी ये मेरे पास <clears throat> ओरिजिनल फुटेज है, यहाँ पे बैकग्राउंड है। और इसको आप वापस से क्रॉप भी कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ ऐसा बाउंडिंग बॉक्स है पर बट अभी के लिए बैकग्राउंड को थोड़ा सा यहाँ से दूर रख दें। अभी आ जाते हैं अपने ओरिजिनल फुटेज में और इसको कर लेते हैं फुल स्क्रीन। और इसको बफर करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका यहाँ पे आपको क्या मिलता है, फुल फ्रेम प्रोसेसिंग। इसको आप क्लिक करें, देन आप अपने शॉट को बफर कर लें। अब इसके बारे में हम थोड़ा सा सबसे पहले एक छोटी सी आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, कैसे प्लान करना है, आपको क्या क्या करना है वो देखें। तो यहाँ पे जो मेजर हमारा वर्क होने वाला है ये हेयर डिटेल्स के ऊपर होने वाला है। ये जो हेयर डिटेल्स हैं, एक एक डिटेल्स हमें वापस लेके आनी पड़ेंगे। छोटी छोटी डिटेल्स आपको दिख रहे हैं, ये लेके आनी पड़ेगी। बट यहाँ पे एक इशू जो क्रिएट होने वाला है, यहाँ पे आप देख पाएंगे मेरे पास कुछ ट्रैकिंग मार्कर्स हैं कुछ इस तरीके के। यहाँ पे इन ट्रैकिंग मार्कर्स की वजह से हम जब keying करेंगे तो हमें प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो इन सबसे पहला हमारा काम क्या होना चाहिए अपने शॉट में, जो भी आपके ट्रैकिंग मार्कर हैं, क्लीन अप वर्क है, वो आपको कंप्लीट कर लेना। तो ये प्री प्रोसेसिंग में आता है, जब भी keying करते हैं उसकी प्री प्रोसेसिंग हमें करनी है, तो उसके लिए हमें इन सब चीज़ों को रिमूव कर लेना है। तो एक ये देखिए, ये तो काफ़ी आसान होने वाले हैं, बट यहाँ पे एक हमारा ट्रैकिंग मार्कर्स है जो हमारे हेयर लाइन को डिस्टर्ब कर रहा है। यहाँ पे हेयर्स हैं, हेयर्स को हमें रखना है, ट्रैकिंग मार्कर्स रिमूव करना है, कैसे करेंगे वो सारी चीज़ें हमें देखनी है। तो ओके, तो सबसे पहले मैं इसमें जो आसान तरीका है वो हम यूज करने वाले हैं। उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, हम इसको करेंगे पेंट। तो फर्स्ट फ्रेम पे आता हूँ, आप बाद में भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम नोड लेते हैं एक RotoPaint node. ओके, अभी इसको फुल स्क्रीन करते हैं, यहाँ से अपना क्लोन टूल लेते हैं। अब ये देखिए कंट्रोल के साथ इसको हमें लेना है, सोर्स लेना है और स्पेस के साथ इसके साइज को कम और ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हैं। अभी अपने अकॉर्डिंग इसको पेंट कर लेना है। जो रेफरेंस है उसको दूर से नहीं लेना, पास से लेना है, तो ऐसा कुछ पेंट कर लें। जैसा कि देखिए ये मैं फर्स्ट वाला यहाँ पे मैं कर रहा हूँ, वैसे ही हमें सारे के सारे अपने पॉइंट्स को यहाँ पे पेंट कर लेना है। ओके, तो अभी इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड मोड में देख लेते हैं, उसके बाद सारे पेंट होने के बाद आगे की चीज़ देखते हैं, क्योंकि आज का जो ट्यूटोरियल है काफ़ी बड़ा होने वाला है, क्योंकि हम पूरा पूरा शॉट यहाँ पे बनाने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पे जो सिंगल फ्रेम था हमने पूरी तरीके से क्लीन कर लिया हुआ है। अगर वन और टू प्रेस करेंगे, सॉरी इसको वन एंड टू प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे जो हमारे ट्रैकिंग मार्कर्स हैं पूरी तरीके से रिमूव होके आ गए। यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम्स क्या है, यहाँ पे मैंने जो रिमूव किया है मुझे ये हेयर है ये मेरा मिसिंग हो गया है। और यहाँ पे एक चीज़ और देखेंगे, हमने एक सिंगल फ्रेम में इनको क्रिएट करा हुआ है, तो जो थ्रू आउट द फ्रेम है ये हमें वैसे के वैसे दिख रहे हैं, ओनली एक फ्रेम में ये क्लीन होने वाले हैं, बाकी के फ्रेम में नॉर्मल है। तो इन्हें हमें चाहिए कि सारे फ्रेम में अप्लाई हो, तो उसके लिए आपको क्या करना है, ड्रॉप डाउन यहाँ नीचे की तरफ जाना है सारे के सारे जितने क्लोन हैं उनको आपको सेलेक्ट करना है स्ट्रोक्स को, देन आपको आना है लाइफ टाइम में। लाइफ टाइम में सिंगल की जगह आपको ऑल फ्रेम्स कर देना है। देखिए ऑल फ्रेम्स हमने कर दिया है यहाँ पे। अभी वापस इसको प्ले अराउंड करेंगे एक बार कि कैसा दिख रहा हमारा, कुछ इश्यूज तो नहीं आ रहे हैं। ओके, तो ये पूरी तरीके से क्लीन होके आ गया है। अगर पॉइंट्स की बात करें, देखिए यहाँ पे मैंने एक पॉइंट रिमूव किया है, फर्स्ट फ्रेम पे देखेंगे पूरी तरीके से क्लीन है। जैसे ही हम आगे की साइड में आते हैं, अब थोड़ा डार्क करता हूँ, ये पॉइंट्स फिर भी जो है यहाँ पे दिखने लगता है, यहाँ पे दिखने लगता है, ये सारी चीज़ें। और यहाँ भी, भी आप देख पाएंगे कि देखिए यहाँ पे ये कैसा दिख रहा, यहाँ पे आते आते ही कैसा दिखने लगता है। तो ये सारी चीज़ों को हमें रिफाइन करना है। इसका रीज़न क्या होने वाला है, क्योंकि हमने सिर्फ एक फ्रेम में पेंट स्ट्रोक किए हैं और ये हमारा फुटेज ट्रैक हो रहा है, मतलब कि इसमें मूवमेंट है, तो हमने इन फुटेज को ट्रैक नहीं किया। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो स्ट्रोक्स हैं इनमें हम ट्रैक अप्लाई करेंगे। ट्रैक कैसे अप्लाई करना है, सबसे पहले एक ले लेना है यहाँ से आपको tracker नोड, इसको यहाँ से कर लेना है कनेक्ट। देन आपको यहाँ से कोई अच्छा पॉइंट देख के अपने tracker को ट्रैक कर लेना। तो ये पॉइंट्स हो गया। सबसे पहले मैं बैकवर्ड कर लेता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद हम फॉरवर्ड कर लेते हैं। तो ये हमारा tracker कंप्लीट हो गया है। अभी क्या करना है, अपने ट्रांसफॉर्म में आना है tracker के, वन की जगह टू कर दें। अब यहाँ पे RotoPaint node को ओपन कर लेना है, इसके भी ट्रांसफॉर्म में आना है। तो यहाँ भी हम ट्रांसफॉर्म में हैं, यहाँ भी ट्रांसफॉर्म में है। रूट को क्लिक कर देना है। जैसे ही रूट क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से आपको विजुअल हो जाएंगे। इसकी ट्रांसलेशन वैल्यू को, एनिमेशन को यहाँ कॉपी पेस्ट कर देना है। तो यहाँ शिफ्ट के साथ मैं ले रहा हूँ, यहाँ पे होल्ड करके यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ। ये हमने कर दिया। तो अभी क्या हुआ है, क्लोज कर देते हैं वापस से। अभी वापस से इसको प्ले करके देखेंगे एक बार, बफर कर लेता हूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ बफर करके हमने देख लिया है, यहाँ पे जो मैंने ट्रैकिंग पॉइंट्स यहाँ पे रिमूव करे हुए हैं पूरी तरीके से रिमूव होके आ गए हैं, कोई यहाँ पे हमें इश्यूज नज़र नहीं आ रहे हैं। तो अब नेक्स्ट स्टेप मुझे यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे जो मैंने हेयर यहाँ पे रह गए थे उनको मुझे वापस से हेयर्स को लेके आना है। जैसे कि ये चीज़ें हैं, इनके हेयर्स को हमें वापस लाना पड़ेगा। इसके हेयर्स को कैसे वापस लाएंगे वो देखने, तो हमें रोटो करके इसको लेके आना है। फॉर now रोटो हम नहीं करने वाले, इसके लिए भी हम एक ट्रैक यूज करने वाले हैं। ट्रैक को कैसे यूज करना है वो हम देखने वाले हैं। ओके, तो इसके लिए इस tracker को आप डिलीट कर सकते हैं। अगेन एक tracker लेना है, इस बार मैं हेयर्स को ट्रैक करने वाला हूं। तो ये वाला देखिए, कोई भी आप हाईलाइटेड जो पॉइंट्स रहेगा जहां से आपका tracker, ये वाला पॉइंट्स बेस्ट है मेरे लिए, इसको ऐसा कर लेता हूं। और जो हमारा बाउंडिंग बॉक्स है इसका <clears throat> रीजन है उसको सेलेक्ट कर लें और ट्रैक कर लें।
ओके, वापस से एक रोटो पेंट यहाँ पे नोड ले लेते हैं। वापस ट्रांसफॉर्म में जाना है, यहाँ के ट्रांसफॉर्म में जाना है, वापस हमें रोटो सेलेक्ट करना है और इसको कॉपी पेस्ट कर देना है। ऐसा कुछ हो गया। अभी tracker को आप डिलीट कर सकते हैं यहाँ से। वापस से हमें रोटो पेंट नोड में आ जाना है। यहाँ से ये ब्रश का ऑप्शन है। अब मैं लास्ट फ्रेम पे हूँ, ये वाला मेरा था, मैंने एक ले लिया यहाँ पे ब्रश साइज। अब देखिए स्ट्रोक को चेक करने के लिए यहाँ से स्ट्रोक को सेलेक्ट कर लें। सारे पॉइंट्स को मैं डिलीट कर दें, मिनिमम पॉइंट्स जितने आपको रिक्वायरमेंट है उतने ही रखें और यहाँ से भी ऐसा ही कर लें। ज़्यादा पॉइंट्स रख के कोई वो नहीं है क्योंकि आपका स्ट्रोक भी हैवी होगा। तो ये देखिए हमने ये पॉइंट्स कर लिए। अगर इसके अल्फा की बात करें अभी तो कुछ इस तरीके का अल्फा मिल जाता है, तो इसको थोड़ा सा यहाँ से स्ट्रोक्स को रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर लें। अब इसको मर्ज कैसे करना है वो देख लें। एक आपको लेना है कॉपी, देन आपको लेना है प्रीमेल्ट। बी ए पाइप को यहाँ पे रखें, बी पाइप को यहाँ पे रख लें। सॉरी, कॉपी प्रीमेल्ट की जगह आप और आसान तरीके से हम लोग यूज कर सकते हैं की मिक्स का। तो मैं यहाँ पे की मिक्स का यूज करूंगा। ओके, बी को यहाँ पे रखें, मर्ज को यहाँ पे रखें, ए पाइप हमारा यहाँ पे होने वाला है। तो अभी देखिए थोड़े अपनी स्क्रिप्ट को अपने अकॉर्डिंग कर लें, ये आपके ऊपर डिपेंड है आपको स्क्रिप्ट कैसे रखना है, बट जितना अच्छा ऑर्गेनाइज करेंगे उतना बेस्ट होने वाला है आपके लिए। हाँ, ये ट्यूटोरियल जो मैं कर रहा हूँ थोड़ा लॉन्ग ट्यूटोरियल रहेगा, बट स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर करता हुआ चला जाऊंगा। तो वन प्रेस करता हूँ, देन यहाँ पे टू प्रेस करते हैं। देखिए हेयर हमारा पूरी तरीके से यहाँ पे आ गया है। ये हमने पेंट किया था, यहाँ पे हमने हेयर्स को लेके आ गए। और इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, ब्रश के साइज को हम अगर कम ज़्यादा करेंगे तो इसके विथ को यहाँ से हम कंट्रोल भी कर पाएंगे। ये देखिए जितना रखना है। अभी इसको आप प्ले करके भी देख सकते हैं, आपका जो हेयर्स है पूरी तरीके से यहाँ पे नहीं दिख रहा है। इसका रीज़न पता क्या है, क्योंकि इसको भी हमें सेलेक्ट करना है, लाइफ टाइम की जगह सिंगल की जगह ऑल फ्रेम्स कर देना है। अब ये आपको पूरे फ्रेम में थ्रू आउट द शॉट दिखेगा। जो फर्स्ट स्टेप था क्लीनअप का, ये तो पर्टिकुलर शॉट था जिसमें थोड़ा क्लीनअप था। अगर और ज़्यादा भी क्लीनअप होता तो यहाँ पे जो फर्स्ट आपको काम करना है वो आपको क्लीनअप के लिए ही करना है। तो ये देखिए छोटा सा स्क्रिप्ट हमने क्रिएट किया, एक रोटो पेंट नोड, दो रोटो पेंट नोड, एक की मिक्स हम लगा। इसको एक बैकड्रॉप ले लें, कंट्रोल जेड कर दें इसको। यहाँ पे एक इसके लिए बैकड्रॉप ले लेते हैं और इसकी नेमिंग आप दे सकते हैं, क्लीन अप करके दे सकते हैं, ऐसा कुछ। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है। सबसे पहले हमें एक क्या करना है, इसका अल्फा यहाँ से निकालना है जो कि पूरी तरीके से क्लीन होने वाला है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम वर्क करेंगे इसके अल्फा को कैसे निकालना है उसके लिए। वापस से लेते हैं, मैं इसको थोड़ा सा डिस्टेंस लेके चलूँगा क्योंकि जो हमारी अल्फा निकालने वाली स्क्रिप्ट है, जो keying की स्क्रिप्ट है, थोड़ी बड़ी हो सकती है। वन प्रेस कर लेते हैं। अब देखिए जो हमने आज शॉर्ट चूज़ किया करने के लिए, ग्रेन्स काफ़ी हैवी हैं। यहाँ पे देखिए जो ग्रेन्स हैं बहुत हैवी मिल रही हैं। तो हमारी कोशिश क्या होनी चाहिए कि हम चाहते हैं कि ये थोड़े से इनके ग्रेन्स को रिमूव कर दें, जिससे कि हमारा हेल्प हो जाएगा जब keying करेंगे, थोड़ा सा अच्छा आउटपुट में आएगा। keying के डिनॉइसिंग के लिए आप nuke का जो डिफ़ॉल्ट नोड है डिनॉइस का यूज कर सकते हैं यहाँ पे। अदरवाइज आपके पास अगर प्लगइन रहे रिड्यूस नॉइस के लिए तो आप उसका भी यूज यहाँ पे कर पाएंगे। फॉर now मैं यहाँ पे प्लेन सरफेस देख के एक ये लेता हूँ और यहाँ पे एक बेसिक से जो ग्रेन है, बहुत ज़्यादा तो नहीं रिमूव हो रहे हैं लेकिन ऑलमोस्ट काफ़ी सारा हेल्प हमें हो रहा है। तो ये इतने ग्रेन हमने रिमूव कर लिए हैं। अब यहाँ की जो प्रोफाइल में यहाँ पे वैल्यूज़ हैं इनको आप चेंज कर सकते हैं। फॉर now मैं डिफ़ॉल्ट जाऊँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम मैं स्पेंड नहीं करूँगा डिनॉइसिंग के ऊपर, क्योंकि ट्यूटोरियल काफ़ी लंबा हो रहा है। मैं चाहूँगा कि डायरेक्टली मैं keying वाले पार्ट में जाऊँ। ओके, तो यहाँ पे आ जाते हैं वापस से। अब आते हैं यहाँ पे, टैब प्रेस करता हूँ, यहाँ पे हम कर लेते हैं, ले लेते हैं एक keylight node. अब देखिए keylight node के बारे में थोड़ा सा हमें जानने और समझने की ज़रूरत है। यहाँ पे देखिए अगर ऐसा बात करें तो एक सोर्स है, यहाँ पे इन है, यहाँ पे आउट है, देन यहाँ पे बीजी है। तो जो हम यहाँ पे यूज इनका भी कर सकते हैं इन और आउट करने के लिए, मास्किंग के लिए, बट एज ऑफ नाउ जो हम यूज कर रहे हैं ओनली सोर्स का यूज करेंगे और सोर्स आपको पता है कहाँ पे कनेक्ट होने वाला है, वो जाने वाला है अपनी ओरिजिनल फुटेज में। ओके, तो ये ऐसा कुछ हो गया। अभी वन प्रेस कर लेते हैं। अभी देखिए ये मेरी keying की प्रॉपर्टीज़ है, जो आज हम ज़्यादातर नोट्स का यूज़ करेंगे, हम keylight node का यूज़ करेंगे। जो keylight node की प्रॉपर्टीज़ हैं कुछ इस तरीके आपको दिख जाती हैं।
यहाँ पे कुछ चेंजेस करने के पहले आपको यहाँ पे आना है, आपको डिसाइड करना है, थोड़ा सा एक माइंड मेकअप करना है कि जो मुझे keying स्टार्ट करनी है कौन से एरिया से करनी है, कहाँ पे करनी है। तो देखिए सबसे पहले जो keying का प्रोसेस है, जब भी आप स्टार्ट करते हैं आप उस एरिया को लेके चलें जहाँ से आपका कॉन्टैक्ट पॉइंट हो। इट मीन्स जहाँ से व्यूअर आपके शॉट को देखे। तो यहाँ पे इस शॉट का जो मेन फोकस पॉइंट है अराउंड इसका फेस बोल सकते हैं, और प्रिसाइज आएंगे तो इसकी आईज बोल सकते हैं। तो हम ट्राई करेंगे इस वाले एरिया से इसकी keying को स्टार्ट करना। तो सबसे पहले मैं यहाँ से पिक करूंगा, इसकी keying को स्टार्ट कर लेंगे। तो अब keylight node यूज कैसे करना है, देखिए सबसे पहले यहाँ पे या तो Keylight node को थोड़ी देर के लिए डिसेबल कर दें या तो व्यूइंग यहाँ से कर दें, और यहाँ से आपको पिकर पॉइंट मिल जाएगा, यहाँ क्लिक करें और मैं यहाँ से अभी नियर बाई पिक्सल जितना मैक्सिमम हो सकता है मैं यहाँ से एक keying के लिए लेने वाला हूँ, और ये मैं यहाँ से एक पिकर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये सेलेक्ट कर लिया हमने, अभी इसको व्यू करके देखें। देखिए अब मैंने व्यू किया है, यहाँ से मैंने की सेलेक्ट किया है। अब की सेलेक्ट करने के बाद इतना पार्ट मेरा क्लीन होके मिल रहा, रेस्ट ऑफ द दिन नहीं, इतना नहीं है, तो ये पार्ट मुझे क्लीन करना। अभी हम चलते हैं अपने शॉर्ट के यहाँ पे स्क्रीन पे। तो यहाँ पे थोड़े बहुत चेंजेस आप कर सकते हैं, अदरवाइज ट्राई आपको करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे चेंज ना करना पड़े, क्योंकि जितनी भी डिटेल्स है हम नहीं चाहते कि हमारी डिटेल मिस हो। तो देखिए यहाँ पे जो क्लब क्लिप बैक का ऑप्शन है, मैं चाहूँ तो पूरी तरीके से देखिए यहाँ से रिमूव करके ला सकता हूँ, लेकिन इससे क्या होगा, मेरी डिटेल्स जो हैं यहाँ से चली जाएंगी, मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ। तो यहाँ से मैं चाहता हूँ कि थोड़ा ही रिमूव करूँ एक पिक्सल। अब देखिए एक सॉरी यहाँ से हम व्यू करना है, यहाँ से हम एक पॉइंट ले रहे हैं तो भी ये थोड़ा सा कम हो रहा है यहाँ से, लेकिन ऑलमोस्ट ये डिटेल्स हमें चलेगी। तो देखिए एक पार्ट के लिए हमने यहाँ पे की कर लिया है। अब मैं चाहता हूँ नेक्स्ट के लिए यहाँ पे करना है। कैसे करना है, वापस एक keylight node लेना है। <clears throat> ये मैंने keylight node लिया है, सोर्स सेम होने वाला है, <clears throat> व्यू कर लें। तो ये हमें ग्रीन में व्यू करना है। डबल क्लिक करें, फिर से पिकर पॉइंट लें। अभी देखिए मुझे क्या करना है, मुझे इन वाले हेयर्स के लिए की करना है। तो चलिए मैं इसके नियर बाई से एक यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी हम इसको व्यू करके देखते हैं। अल्फा वैल्यू देखें, <clears throat> ऐसा कुछ हो गया। अगर वन एंड टू प्रेस करके देखते हैं तो डिफरेंस क्या है, देखिए मुझे ये वाले हेयर्स निकालने, ये तो पूरी तरीके से मेरे इसमें मिल रहे हैं, बट यहाँ पे देखिए ये लूज हो रही थी, तो इसलिए हमने अलग-अलग keying करना प्रेफर किया। <clears throat> यहाँ भी परफेक्ट नहीं हुआ क्योंकि ये वाला पोर्शन थोड़ा सा हम अभी मिस कर रहे हैं। तो वापस से आते हैं, जो अभी पिकर है यहाँ पे लिया था, मैं ट्राई करूँगा जो पिकर है यहाँ से कहीं लो। तो वापस से आता हूँ, मैं ट्राई करता हूँ यहाँ से पिक करना, वापस व्यू करके देखेंगे। जैसे पिक किया तो ये मेरा पूरा क्लीन हो गया। अगर यहाँ पे देखिए बात करें तो यहाँ पे हमने डिटेल्स भी रखी हैं, वो भी रखे हैं। तो वापस से आते हैं, इसमें थोड़े बहुत जो चेंज है स्क्रीन मैट में, मैं बहुत ही कम वैल्यू को चेंज करता हूँ, इतना हो गया। ये वाला पार्ट क्या है, ये हमारा बाद में सॉल्व हो जाएगा, <clears throat> कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। अदरवाइज यहाँ पे एक और चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बहुत कम लोग इसको यूज भी करते हैं। एक छोटा सा इसके लिए पर्टिकुलर इतना एरिया है, इसके लिए एक गार्बेज मास्क यहाँ पे क्रिएट कर लें, ऐसा कुछ। फेदर पॉइंट को थोड़ा सा ऐसा कर लें, एक grade node लेना है, मास्क में डाल दें, और यहाँ पे जो ब्लैक एंड वाइट पॉइंट्स हैं इनको आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। मतलब जो आपका कंट्रोल है की लाइट में आप चेंज नहीं कर रहे हैं, आप अलग से थोड़े पोर्शन के लिए यहाँ पे काम कर सकते हैं, ऐसा कुछ। जब कितनी वैल्यू आपको काम करनी है वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा जहां से आपका लूज ना हो। अब देखिए इसे ऑन ऑफ करके दिखाऊंगा तो जो हमारा यहाँ पे था ये मैंने क्लीन कर लिया, ऐसा कुछ। तो अभी देखिए अभी हमें इसको कॉम्प करना है, किसके ऊपर, इसके ऊपर हमें ये पार्ट को कॉम्प करना है। कैसे करना है वो देखना है। सबसे पहले आप नेमिंग दे दें। ये वाला मैंने किसके लिए यूज किया है, इन वाले हेयर्स के लिए यूज किया। नोट्स में जाएं, स्क्रीन राइट टॉप हेयर्स, तो ये वाला काम हमारा क्या है, तो आपको पता रहेगा जब भी आपको यूज करना है बाद में कि मेरे टॉप हेयर्स कौन से हैं, ये वाले हैं, कुछ ट्विक करना है यहाँ पे आ सकते हैं। अब ये मेरे कौन से हो गए, स्क्रीन राइट बॉटम हेयर्स हो गए, ओके, ये हो गया। अब देखिए इन दोनों को आपस में मर्ज करने के लिए वापस से हम जो नोड यूज करेंगे वो यूज करने वाले हैं की मिक्स नोड। अब की मिक्स नोड की पाइपलाइन एकदम स्ट्रेट रहेगी, बी पाइप यहाँ जाएगा, ए पाइप यहाँ पे जाने वाला है, इसके साथ में आपको रोटो नोड की ज़रूरत है, ओ प्रेस करें, ऐसा कुछ। अब मेरे शॉट में बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं है और हमें गार्बेज रोटो ही क्रिएट करना है। तो अब देखिए अभी यहाँ से व्यू करेंगे तो जो ये वाला आपका किंग है वही यहाँ से आपको नजर आने वाला है, बट एज ऑफ नाउ ऐसा हो गया। तो अभी मुझे इस पोर्शन के लिए चाहिए तो मैं एक यहाँ पे रोटो ऐसा क्रिएट कर देता हूँ। इसमें चाहिए थोड़े से आप फेदर पॉइंट ऐड कर लें ऐसा। तो देखिए एक बात, अभी जो हमने प्रोसीजर है किंग का वो चालू किया है, ऐसा कुछ। वन प्रेस करता हूँ, टू प्रेस करता हूँ, तो यहाँ से जो है, अब मैंने जैसे इस पार्ट के लिए काम किया है, मुझे स्टेप बाय स्टेप इधर काम करना है, ओके, इधर करना पड़ेगा और ये वाला मेरा हार्ड है तो ये आराम से निकल जाएगा। बट एज ऑफ नाउ इसको कैसे सॉर्ट आउट करेंगे वो हमें देखना है। और किंग जो हमने करी हुई है अभी आपको बहुत क्लीन लग रही है, बट इसके पॉइंट्स को अगर एकदम ड्रॉप डाउन करें, यहाँ से नॉर्मल कर दें, तो जो यहाँ पे किंग थी ऐसी है, अगर ड्रॉप डाउन करके देखें तो यहाँ पे मेरे की में कई सारे होल हैं, तो इनको होल्स को मुझे फिक्स करना पड़ेगा। यहाँ पे होल्स हैं, यहाँ पे हैं, तो यहाँ पे हैं। तो जो हम अभी क्रिएट कर रहे हैं इसको हम कंसीडर करते हैं सॉफ्ट मैट, तो हमें इसकी एक हार्ड मैट निकालनी पड़ेगी। Hard matte in the sense क्या होने वाला है, जिसमें हम कोई सॉफ्टनेस नहीं रखेंगे बट अंदर साइड में कोई होल भी नहीं रखेंगे। जब हम हार्ड मैट की बात करते हैं तो एक नोड है हमारे पास किंग का, Primatte node, वो बेस्ट नोड है और ऑलमोस्ट मुझे बहुत पसंद है यूज करना उसको, और उसका यूज हम इसके लिए करेंगे। तो की लाइट तो मैंने आपको बताया कैसे यूज करना है। अभी मैं सेकंड जो दिखाने वाला हूँ वो हमारे पास होने वाला है यहाँ पे Primatte node. तो आप टैब प्रेस कर लें, यहाँ से आपको लेना है एक Primatte, Primatte कीयर। अब यहाँ पे भी है तो एफ जी को आपको ऐसा कुछ सेलेक्ट कर लेना है और इसके लिए इस थोड़ी सी आप डिस्टेंस भी मेंटेन करें इससे, ऐसी कुछ। ओके, वन प्रेस करते हैं, अभी व्यू करते हैं। अब ये काम कैसे करता है वो देखना है। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन इसमें भी दिख जाएंगे, बट एज ऑफ नाउ कितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही हम आज की इस ट्यूटोरियल में चेक करने वाले हैं। तो यहाँ से आपको कर देना है ऑटो कंप्यूट। जैसे ही ऑटो कंप्यूट करेंगे ये पूरी तरीके से आपको एक बेसिक मैट क्लीन करके दे देगा। आप कहेंगे वाह यार बहुत अच्छा रिजल्ट है एक बार में। तो ऐसा कुछ रिजल्ट एक आपको मिल जाने वाला है। इसमें दो चीज़ें हैं, ये हमें बैकग्राउंड की नॉइज़ क्लीन करनी है और जो फोरग्राउंड में यहाँ पे इश्यूज हैं नॉर्मल कर देते हैं।
जो होल्स हैं, इसमें भी कुछ होल्स हैं, इनको हमें फिक्स करना है। तो कैसे करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे बैकग्राउंड नॉइस से। अब देखिए यहाँ पे क्लिक करें, हमें आए क्लीन बीजी नॉइस, उसके बाद फुल स्क्रीन कर लें। अभी आपको कंट्रोल के साथ इसको पिक करना है, जस्ट पार्ट बाय पार्ट, और ये पूरी तरीके से आपको क्लीन करके यहाँ पे दे देगा। ओके, ऐसा कुछ तो देख भी सकते हैं जो बची हुई हैं। तो ऑलमोस्ट हमने ये क्लीन कर लिया है, थोड़े बहुत बचे हैं, उनको कैसे सॉर्ट आउट करना है वो मैं आपको दिखा दूंगा। अब देखिए अगर थोड़े बहुत यहाँ पे रह जाते हैं तो इसके लिए एक नोड है हमारे पास, मीडियन नोड। इस नोड को बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस मत करिए क्योंकि बहुत हैवी नोड है। जस्ट इसको यहाँ से अगर कनेक्ट कर देते हैं ऐसा, तो आधी प्रॉब्लम आपकी यहीं पे सॉल्व होके आ जाएंगी। लेकिन इससे क्या होगा, जो आपका सिस्टम है उसकी प्रोसेसिंग बहुत स्लो हो जाएगी। तो ट्राई करें इसको ना यूज करें। अगर आपके पास हाई कॉन्फ़िगरेशन मशीन है तो उन दिस, उन केसेस में आप इसको यूज कर सकते हैं। फॉर now हम अभी चलते हैं जो एफ जी का है उसको कैसे करेंगे। बी जी का हमने कर लिया, तो यहाँ पे एच जी का हमें ऐसे कुछ कर लेना है, जो भी है ये फिल हो गया। अभी कैरेक्टर के ऊपर कर लें, छोटे छोटे पैचेस रखें, फेस में कुछ है तो ऑलमोस्ट हमने यहाँ पूरी तरीके से एक हार्ड मैट क्रिएट कर लिया। अगर यहाँ पे प्रेस करें अभी नॉर्मल में तो एक ऐसी हार्ड मैट हमको देखने को मिल रही है, ऐसी कुछ। अभी इसको क्या करना है, हमें पूरी रिक्वायरमेंट नहीं है तो इसको हम थोड़ा सा इरोड करके अंदर भी ले सकते हैं, थोड़ा बाहर भी कर सकते हैं। पहले मैं क्या करूंगा, इसमें जो सॉफ्टनेस है इसको हटाऊंगा। इसके लिए हम ग्रेड का यूज कर सकते हैं। ओके, तो अगर जी प्रेस करते हैं, अभी देखिए यहाँ से अल्फा कर लें, इसकी वैल्यू को कम ज़्यादा करेंगे तो हार्डनेस और सॉफ्टनेस को आप थोड़ा मेंटेन कर सकते हैं। बट अगर मैं इसकी वैल्यू को ज़्यादा करता हूँ, देखिए यहाँ पे मेरा क्या था, यहाँ पे <clears throat> जब रहता है वन है हमारी वैल्यू, लेकिन मैं चेंजेस करता हूँ तो इसकी जो अल्फा वैल्यू है इंक्रीज हो जाती है। इसको इंक्रीज ना होने के लिए जैसे ब्लैक क्लैंप है वैसे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है वाइट क्लैंपिंग। अभी कोई भी चेंजेस करेंगे कोई इशू नहीं होने वाले। तो सबसे पहले नॉर्मल करते हैं। मैं इसकी सॉफ्टनेस को थोड़ा सा कम करूंगा सबसे पहले। देखिए सॉफ्टनेस हमारी डाउन हुई, अब मैं इसकी हार्डनेस को फिक्स करूंगा, तो ऑलमोस्ट जो है हम इसको यहाँ पे लेके आ गए हैं। थोड़ा सा हम करने चाहें तो और कर सकते हैं, बट एज ऑफ नाउ ये ठीक जा रहा। मैं इसको कुछ पिक्सल इरोड करके अंदर लेने की सोच रहा हूं, तो यहाँ से इसको इरोड करते हैं, डायलेट नहीं, आप इरोड फिल्टर का यूज कर सकते हैं, तो इरोड फिल्टर ले लेते हैं। यहाँ पे भी आपको सिलेक्ट करना है अल्फा और इसकी वैल्यू को जस्ट थोड़ा सा ओके, ये मुझे लग रहा है कि इतने बेस्ट रहेगा। अब ये हमने किया है, थोड़ा सा और अंदर लेते हैं। अब इसका करने का रीज़न क्या है वो मैं बताता हूँ। ये हमने ले लिया है। अब देखिए यहाँ पे होल दिख रहे हैं, टेंशन ना लें, वापस से इसी रोड को कॉपी पेस्ट कर दें। ये प्लस में किया था, इस बार हम इसको माइनस में लेके जाएंगे, तो ये आपका ये फिल हो जाने वाला है। तो कुछ ऐसा देखिए, ऐसा था, हमने ऐसा क्लीन करके यहाँ पे ले लिया है। तो इसकी वैल्यू को आप इंक्रीज भी कर सकेंगे, सॉरी इसकी वैल्यू को थोड़ा इंक्रीज भी कर पाएंगे और बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, तो मतलब कि हमें ज़रूरत के हिसाब से इसको रखना है। तो ऐसा कुछ देखिए एक हार्ड मैट हमने क्रिएट कर लिया है बोर्ड से। अब इसका दो यूज हम यहाँ पे करने वाले हैं, थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करके रखें। सबसे पहले हम यहाँ से अनवांटेड चीज़ों को हटाएंगे। कैसे हटाएंगे? एक मर्ज लेना है और यहाँ पे लेना है मास्क। एक ही वैल्यू को यहाँ पे आप रखें, बी की वैल्यू को कुछ ऐसा रखते हैं। अभी इससे होगा क्या वो दिखाता हूं मैं आपको। अब देखिए यहां से क्या हो रहा है, ये पूरी तरीके से इन चीज़ों को हटा के दे रहा है और ओनली और ओनली जो हमारा रिक्वायरमेंट चीज़ है उतना मिल रहा है। लेकिन इससे हो क्या रहा है, हमारी ये एजेस भी यहाँ से जा रही हैं, तो एजेस ना जाएं इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा ये ईरोड है, ईरोड की वैल्यू को हम इंक्रीज करेंगे माइनस साइड में। ओके, जैसे ही माइनस में इंक्रीज करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये हेयर्स की डिटेल्स और ये सब डिटेल्स वापस से आपको मिल जाएंगी। अब देखिए इतना करना है कि हमारा कुछ भी मिस ना हो। आप कोई ज़रूरी नहीं कि कितना करें, आप इसको बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। एज ऑफ नाउ 120 मैं यहाँ से ले रहा हूँ। उससे हो क्या रहा है, अब मेरी ये keying का पार्ट जो था, मैंने इतना पार्ट keying करके लेके आया हूँ, ये मेरा नॉर्मल था, ये वाला keying का पार्ट था देखिए। अब इससे मैंने ऐसा कर लिया, तो ओनली अभी जो मैं वर्क करूँगा, मैं वर्क करूँगा ओनली ऑन माई एजेस पे। ओके, अब बात करते हैं अपने होल्स की। तो इन होल्स को कैसे फिक्स करना है, तो होल्स को फिक्स करने के लिए हम क्या करेंगे, ये लास्ट में ही मोस्टली रखना है। हमारी जो keying यहाँ पे कंप्लीट होगी उसके बाद एक मर्ज लेना है, मर्ज को यहाँ पे डाल दें, ये भी लगभग एंडिंग में ही रखें और इसके ऑपरेशन को ऑलवेज ट्राई मैक्स ऑपरेशन, और इसको अपने यहाँ से सॉरी जो हमारा Primatte है उससे कनेक्ट कर लें ऐसा। देखिए अभी हो क्या रहा है, वन प्रेस करता हूँ, यहाँ पे टू प्रेस करता हूँ, तो ये जो भी मेरा यहाँ पे सॉफ्टनेस थी देखिए पूरी तरीके से फिल होके आ गई है, यहाँ फिल होके आ गई है। अब थोड़ी बहुत चीज़ें इसलिए रिमेनिंग है क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अल्फा नहीं, अगर मैं यहाँ पे अल्फा की बात करूँ point ninety nine point three eight alpha है यहाँ पे ऑलरेडी। ओके, तो थोड़ा सा इसकी वैल्यू चेंज करेंगे तो ये अल्फा आपको नजर आएगा कि अल्फा है, बट यहाँ नहीं, क्योंकि रीज़न क्या है, यहाँ पे हमारे शॉर्ट में यहाँ पे सॉफ्टनेस है तो इसकी हमें रिक्वायरमेंट भी पड़ने वाली है। तो अभी हमने यहाँ पे जो होल्स हैं, बड़े होल्स हैं, उनको यहाँ पे फिक्स कर लिया है। अगर आपको चाहिए कि आप और फिल करना है, आप इरोड करके इसकी वैल्यू को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, बट एज ऑफ नाउ मुझे ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं लग रही कि मैं इसको चेंजेस करूँ। तो देखिए ये बेसिक्स हमने रखा है, ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट। अब देखिए इतना होने के बाद अभी हमें करना क्या है, keying के लिए हमने दो ही नोट्स का यूज करना है, वन फाइनल आउटपुट टू। ओके, अब मुझे क्या करना है, प्रोसीजर वाइज जाना है। जैसे कि मैंने इस पार्ट के लिए काम किया इतना हमारा निकल के, मुझे सेम चीज़ें यहाँ के लिए भी वर्क करनी है। तो कैसे वर्क करनी है वो मुझे देखना है। सबसे पहले यहाँ पे आना है, मैं इस पार्ट के लिए काम करूँगा। यहाँ से लेते हैं एक की मिक्स, नहीं सॉरी Keylight node, इसको यहीं से आप एक देखिए जो आपका ट्री है, नोड ग्राफ है, वो बनता चला जाएगा। यहाँ से क्लिक करें, जैसा मैंने बताया था, पिक करें, ये वाले पार्ट पे काम करना है तो इसको मैं यहाँ से पिक कर लेता हूँ, टू प्रेस कर लें, तो ये ऐसा कुछ आ गया है। अभी देखिए यहाँ तक रिमूव करना है तो अभी पिकर जो है थोड़ा सा हम यहाँ से पिक करने के बाद ट्राई करेंगे तो ये वाला मैं एक पिकर ले लेता हूँ। अब इतना मेरा रिमूव होके आ गया। ये और नीचे जाना है, लग रहा है कि यहाँ से करेंगे तो यहाँ से पिक कर लेते हैं, तो ऐसा कुछ मेरा देखिए आ गया। पर्टिकुलर इस पार्ट के लिए मैंने आपको बताया था ग्रेड वाला जो प्रोसेस है, एक गार्बेज मास्क क्रिएट करें इसके लिए, थोड़ा सा फेदर पॉइंट को ऐड कर लें, यहाँ पे ग्रेड लें, यहाँ से इसकी वैल्यू को कम ज़्यादा करके आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो इस तरीके से कुछ इन वैल्यू को आपको चेंज करना है। यहाँ पे अल्फा कर देता हूँ। तो ये वाला पार्ट मेरा क्लीन होके आ गया। अब इसको वापस से सेम की मिक्स को कॉपी करें, पेस्ट करें, इसको यहाँ से ऐसा कुछ कनेक्ट कर लें, वापस से रोटो नोड लें यहाँ पे, और इस चीज़ को एक गार्बेज मैश की मदद से कि हमें इतनी ही ज़रूरत है, ऐसा कुछ इसको यहाँ पे कंपाइल कर लें। ये ऊपर के जो पोर्शन है इसका आप इतना टेंशन ना लें, इस रोटो को ऐसा ही बढ़ा सकते हैं। चलिए हम इस तरह पूरा ही ले लेते हैं। तो देखिए अभी मेरा ये प्रोसेस था, अभी मैंने क्या किया है यहाँ पे इसको भी रिमूव कर लिया है। सेम इसके लिए फॉलो करना है, इस पार्ट के लिए थोड़ा फॉलो करना है और यहाँ के लिए हमें फॉलो करना पड़ेगा। ओके, इस तरीके से आपका keying कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी देखिए इतना प्रोसेस किया है, बाकी का जो प्रोसेस है वो मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूँगा, उसके बाद आपको दिखाऊंगा कि कैसे करना है, क्योंकि रीज़न क्या है, मैं कुछ सेम प्रोसेस बार बार फॉलो करूँगा तो इससे क्या होता है, टाइम में बहुत ज़्यादा कंज्यूम करूँगा, हमारे ट्यूटोरियल की लेंथ बड़ी हो जाएगी। इससे क्या करता हूँ, मैं पूरा कंप्लीट होने के बाद वापस से एक ओवरव्यू आपको दूंगा कि कैसे इसका किया है हमने, कैसा कर सकते हैं। ओके, तो पूरा कंप्लीट होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, तो थोड़ी देर काम करने के बाद जो हमारा आउटपुट है, जो मैट है, कुछ इस तरीके की मिल जाती है। पूरी तरीके से देखेंगे ये नीट एंड क्लीन मैट है जो हमें रिक्वायरमेंट थी, पूरी तरीके से लेके आए। अगर इसे आरजीबी बात करें कुछ ऐसा दिख रहा, अल्फा में कुछ ऐसा दिख रहा। तो इसकी चीज़ें क्या हैं, अभी सबसे पहले क्या करना है, एक प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ। जो स्क्रिप्ट है सेम स्टेप मैंने ऐसे फॉलो किए हैं जो मैंने आपको बताए थे। यहाँ से 3 से 4 मैंने यहाँ पे की लाइट नोट्स का यूज करा हुआ है और कुछ एक ऐसा आउटपुट लेगा। यहाँ पे एक चीज़ और मैंने करी हुई है, अगर 1 प्रेस करता हूँ, ये वाला जो पार्ट था यहाँ पे मिसिंग था हमारा, तो इसके लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ क्या किया है, एक रोटो लेके इसको यहाँ पे पुट किया है। तो ओके, तो ये अभी आरजीबी में नहीं दिख रहा क्योंकि हमें आरजीबी की रिक्वायरमेंट नहीं है। और यहाँ से हम सिर्फ अल्फा को यूज करने वाले हैं, जैसा कि मैंने कहा था अल्फा को यूज करेंगे। तो यहाँ से हम इसको रिमूव भी कर सकते हैं, बट उसके पहले इसके लिए आप एक बैकड्रॉप ऐड कर लें। तो मैं यहाँ से ले लेता हूँ। तो ये मेरा पूरा, इसके कलर को थोड़ा आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग जैसा चाहें कर सकते हैं। ओके, तो थोड़ा सा मैं यहाँ से ग्रीन ही रखूँगा क्योंकि हम green screen Remove कर रहे हैं। तो ऑलमोस्ट ये वाला प्रोसेस हमने कंप्लीट कर लिया है। ओके, तो ये हो गया। और इसको एक चीज़ और है, यहाँ पे हमें आरजीबी नज़र आ रहा है, मैं नहीं चाहता हूँ कि हम यहाँ आरजीबी रखें, ओनली ऑन अपने सिस्टम को और अच्छा काम करने के लिए जिससे प्रोसेसिंग में टाइम ना लगे, हम यहाँ से आरजीबी वैल्यू को रिमूव कर देंगे, ओनली अल्फा रिमेनिंग रहेगा। तो टैप प्रेस करें, यहाँ से ले लें एक रिमूव नोड, तो यहाँ से मैं ले लेता हूँ एक रिमूव नोड, और यहाँ से रिमूव क्या करना है हमें, यहाँ पे अभी ऑल दिख रहा नहीं, हमें ओनली आरजीबी रिमूव करना है, अल्फा हमें रिमेनिंग यहाँ से रखना है। तो अल्फा हमारे पास है, ओनली हमने आरजीबी को यहाँ से रिमूव कर दिया है। तो ये कुछ हमारा अल्फा का प्रोसेस है जो हमने फॉलो किया है। अभी बात कर लेंगे अपने आरजीबी प्रोसेस की। तो आरजीबी में कैसे इसको कट करना है और कैसे कॉम्प करना है, वो सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ेंगी। तो अभी हमें लेना है एक कॉपी, कॉपी लेना है, देन हमें एक नोड लेना है प्रीमल्ट, कॉपी प्रीमल्ट नोड यहाँ हमने ले लिया है। अपने बी पाइप को ओरिजिनल फुटेज से कनेक्ट करें, यहाँ पे लेके आते हैं, और जो आपका ए पाइप रहेगा वो जो आपने मैट रिमूव लेके आ गए हैं उससे कनेक्ट कर लें। अगर इसकी आउटपुट की बात करें तो कुछ इस तरीके का आउटपुट आपको मिल जाएगा, जहां से हमने छोटी-छोटी डिटेल्स रखी हैं, एक-एक बाल को हमने कोशिश किया है कि ये इनकी डिटेल मिस ना हो, पूरी तरीके से हमने इनको यहाँ पे रखने की कोशिश करी हुई है। एक छोटे से छोटा हेयर्स भी हमने यहाँ पे मेंटेन किया रखने के लिए। देखिए तो कुछ इस तरीके का हमारा आ गया है, तो ये हो गया। अब हमें वर्क क्या करना है, यहाँ पे स्पिल पे वर्क करना है। ये जो यहाँ पे वैल्यू है इनको हमें यहाँ से रिमूव करनी है पूरी तरीके से। ओके, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को यहाँ से हमें रिमूव कर लेना है। तो यहाँ से रिमूव करने के लिए इनको हम एक्सप्रेशन नोड का यूज कर सकते हैं, बट आज हम की लाइट नोड यूज कर रहे हैं तो हम की लाइट के थ्रू ही जाएंगे। तो यहाँ से मैं लेता हूँ एक key light node, key light node के यहाँ से कनेक्ट कर दें अपने, और यहाँ पे आते हैं। अब मुझे क्या रिमूव करना है, यहाँ से ग्रीन रिमूव करना है। तो मैं ग्रीन की वैल्यू को अगर वन प्रेस कर दूं तो यहाँ से पूरे ग्रीन आपके रिमूव होके आ जाएंगे। ओके, तो इसमें इश्यूज क्या होंगे वो बाद में मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूँ, बट उसके पहले हम अपने कॉम्प को थोड़ा सा और रेडी करेंगे। इसमें हम बैकग्राउंड को भी ऐड कर लेते हैं। ये मेरा बैकग्राउंड था, बैकग्राउंड को चाहें तो यहाँ पे रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जो अभी मेरा फाइनल आउटपुट दिख रहा है कुछ इस तरीके का दिख रहा है। ओके, तो देखिए अब यहाँ पे बाउंडिंग बॉक्स का साइज बहुत बड़ा है, तो एक यहाँ पे मैं एट द एंड में एक reformat का यूज करूंगा और यहाँ पे मैं एक क्रॉप का यूज करूंगा।
ओके, तो ये ऐसा कुछ बैकग्राउंड मुझे मिल रहा है यहाँ पे। अब बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा सा पहले काम कर लेते हैं, फिर उधर चलते हैं, या तो दोनों तरफ। तो इसका जो यार ये पूरी तरीके से आपको शार्प यहाँ पे दिख रहा, तो ये हमें थोड़ा डिफोकस चाहिए। अब डिफोकस कितना चाहिए, कितनी वैल्यू इसकी एग्जैक्टली होनी चाहिए, इसको डिफाइन कैसे करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास एक लाइट है, लाइट में कितना डिफोकस है ये दिख रहा। तो नियर बाई जो इसका डिफोकस है हम ट्राई करेंगे जो हमारा बैकग्राउंड का डिफोकस है हम नियर बाई लेके आए जितना मैक्सिमम ला सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ एक डिफोकस नोड। अब डिफोकस नोड लेने के बाद यहाँ से आप डिफोकस की वैल्यू को इंक्रीज कर सकते हैं। देखिए नियर बाई लेके आना है, मैंने बोला था आपको, थोड़ा सा और जा सकते हैं। ओके, अपने अकॉर्डिंग देखिएगा, एक सुटेबल वैल्यू 30 की वैल्यू यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। तो यहाँ पे ये बैकग्राउंड हमने डिफोकस्ड कर लिया। अगर ऑन ऑफ करके देखें तो कुछ इतना डिफरेंस नजर आएगा। ओके, डिफोकस्ड हो गया। अब इसकी थोड़ी सी कलर्स को हम ट्राई करेंगे मैच करने के लिए। तो grade node लें, सबसे पहले इसके ब्लैक और व्हाइट पॉइंट को हमें मैच कर लेना है। तो इस बैकग्राउंड को हम अपने फोरग्राउंड के साथ मैच करना चाहते हैं, तो इसके ब्लैक्स को सबसे पहले मैच करना है। तो ब्लैक्स कहाँ पे है, इस वाले ब्लैक के साथ हमें इसको मैच करना है। तो यहाँ से सेलेक्ट करें ब्लैक पॉइंट और इसमें जो ब्लैकेस्ट पॉइंट रहेगा उसको सेलेक्ट कर लें। एज ऑफ नाउ ये वाले पॉइंट्स कुछ नजर आ रहे हैं, तो ये मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ एक एवरेज। अब नेक्स्ट क्या करना है, आप अपने यहाँ के इसको ऑफ ही कर लें थोड़ी देर के लिए, जो इसका ब्लैक पॉइंट रहेगा उसको सेलेक्ट कर लें। तो ये वाला ब्लैक मेरा हो जाएगा, अभी ऑन कर लें। तो देखिए जो ब्लैक था ऑलमोस्ट हमने मैच करने की कोशिश की है, तो यहाँ पे देखिए ये ब्लैक मेरे मैच होके आ गए। अब देखिए ये वाला पोर्शन ऑलरेडी डार्केस्ट होने वाला है क्योंकि ये रूम के बाहर का है, यहाँ पे लाइट्स हैं। डबल क्लिक करें, इसके जो गामा की वैल्यू है उसको मैं यहाँ से थोड़ा डाउन कर देता हूँ अपने अकॉर्डिंग। लुक एंड फील के लिए आपको रखना है, जितना थोड़ा सा बेटर ला सकते हैं लाएं। इसके बाद यहाँ पे मुझे थोड़े से कलर को मैच करना है, तो यहाँ पे वार्म लुक है तो इसको हम थोड़ा ट्राई करेंगे वार्म लुक देने के लिए, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा यहाँ से मैं गामा की वैल्यू डाउन करता हूँ, ऑलमोस्ट नियर बाई लानी है क्योंकि ये लाइट है, ये लाइट भी आपको वार्म दिख रही है। थोड़ा सा हम ट्राई करेंगे और ये आपके आंखों के ऊपर डिपेंड करता है, आपको कैसा पसंद है आप वैसा रख सकते हैं। एक चीज़ और है, ये मुझे हाइलाइट्स दिख रहे हैं, ये पूरे तरीके से वाइट है। मैं चाहता हूँ इन हाइलाइट्स को भी मैं थोड़ा कन्वर्ट करूँ एल ओ स्टैंड में। कैसे करेंगे, इसके लिए मैं एक सी सी नोड लेता हूँ। अब ये मोस्टली हाईलाइट्स पॉइंट है, तो मैं यहाँ पे हाईलाइट्स पे वर्क करूँगा। ओके, हाईलाइट्स पे आने के बाद मैं सैचुरेशन पे काम कर सकता हूँ इसके, या और पे चांस। तो फॉर नाउ इसको जो मैं कभी कंट्रास्ट पॉइंट काम कर सकता, तो यहाँ पे आता हूँ, देखिए यहाँ पे वैल्यू मैं इंक्रीज करता हूँ तो यहाँ पे थोड़ा आपको लुक समझ में आ रहा होगा कि कौन सा है। तो यहाँ पे तो बात नहीं बन रही इतनी, मैं डायरेक्टली इसमें देखिए जो भी आपका पॉइंट है मैं थोड़ा सा यहाँ पे गेन का कोशिश करता हूँ। मिड टोन में आप गेन का देखते हैं कैसा होता है, पूरे पे वर्क कर रहा। वापस से आते हैं हाईलाइट्स में, इसकी वैल्यू क्लोज कर देते हैं। यहाँ पे इसको आप रीसेट कर सकते हैं, ऐसा कुछ। थोड़ा सा इसकी वैल्यू को बढ़ा के हम यहाँ से कोशिश करते हैं, थोड़ा कंट्रास्ट में भी कर, ट्राई करते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा देखिए डिफरेंस एक नज़र आ रहा होगा, थोड़ा सा हमने यहाँ पे क्रिएट करा हुआ है। ओके, तो छोटे छोटे से ट्वीक आपके रहेंगे वो आपके बैकग्राउंड को काफ़ी अच्छा एक लेके आएंगे। अब मैं बैकग्राउंड कलर वगैरह क्यों मैच कर रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि उधर मैं जब डिस्प्ले में काम करूँगा मुझे इस बैकग्राउंड की रिक्वायरमेंट होने वाली है, इसलिए मैं यहाँ पे थोड़े से काम कर रहा हूँ। अब ग्रेन्स की बात करें, अपने अकॉर्डिंग आप ग्रेन को ऐड कर सकते हैं। एज ऑफ नाउ मैं बेसिक ग्रेन के साथ जाऊंगा, एक नॉर्मल सी यहाँ पे ग्रेन अप्लाई करने वाला हूँ grade node के थ्रू। ये सबसे बेसिक ग्रेन हमारा है, इसको मैं यहाँ से डाल देता हूँ। तो एक चीज़ आपको अगर मैं दिखाऊं, यहाँ पे मैंने छोटे-छोटे से ही ट्विक करे हुए हैं और जो हमारा बैकग्राउंड है वो राइट नाउ थोड़ा सा हमें ये फील होने लगा है कि हमारे इसी इमेज का पार्ट है। अब देखिए ये इसको मैं थोड़ा सा अगर ऑन ऑफ यहाँ पे करता हूँ, देखिए ये मेरा बेसिक स्टार्ट पॉइंट था जहाँ से मैंने स्टार्ट किया, ये मेरा आउटपुट हो गया है। तो ये चीज़ें आपको भी दिख रही हैं कि कैसे हमने इसके बैकग्राउंड के कलर को चेंज किया, कैसे हमने डिफोकस्ड किया है यहाँ पे। अब बात कर लें डिस्प्लेइंग की, तो आप कह रहे होंगे कि भाई की लाइट नोड लगाया, हमारा डिस्प्ले पूरी तरीके से होके आ गया यहाँ पे, हाँ पूरी तरीके से सब कुछ रिमूव हो गया, हेयर्स हमें मिल गए, डिटेल्स मिल रहे हैं। तो इसमें दो तीन इश्यूज आपको हो रहे हैं। देखिए एज ऑफ नाउ यहाँ भी स्पिल हो रहा, पूरी चेंज हो रही, इसको हम ना करना चाहें तो नहीं भी कर सकते हैं, बट एज ऑफ नाउ आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर ही पूरा पूरा डिपेंड करेगा। ओके, तो एक चीज़ जो सबसे बड़ी इशू यहाँ पे क्या क्रिएट होती है, मैं इसे यहाँ पे ले आता हूँ, वन प्रेस करता हूँ, ये मेरा ओरिजिनल पॉइंट है, ये टू प्रेस कर सकता हूँ।
यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं नज़र आ रहे हैं, लेकिन जो हमारा कॉम्प है पूरी तरीके से आप में मैच होना चाहिए। अगर यहाँ पे थोड़ा सा है, एक चैनल है हमारे पास लुमिनेंस चैनल, अगर लुमिनेंस चैनल को आप कंपेयर करें यहाँ पे तो आपके लुमिनेंस चैनल में बहुत सारे डिफरेंसेस यहाँ पे नजर आते हैं। यहाँ पे भी दिखता है, कम है बट दिख रहा है, देखिए। तो हमें कभी भी जो लुमिनेंस वैल्यू है उसको चेंज नहीं करना होता है और सिर्फ सिर्फ हमें आरजीबी में चेंज करना है। जब इस सिचुएशन में रहेगा तो कैसे आपको काम करना है वो आपको मैं एक मेथड यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो एक छोटा सा सेटअप आपको और क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे मर्ज लेना है, मर्ज को डिफरेंस लेना है, यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट करें। ए पाइप को मैं यहाँ पे रख रहा हूँ ओरिजिनल के साथ, बी पाइप को यहाँ पे रख रहा हूँ। वापस से एक मर्ज लेता हूँ ऐसा कुछ, और इस मर्ज में जो ऑपरेशंस मैं यूज करूंगा उसको मैं करने वाला हूं प्लस। अब देखिए ये वाइप को भी हटा देता हूं। ये एग्जैक्टली किया क्या है इसने, वन प्रेस करते हैं, टू प्रेस करते हैं, अभी आपस में मैच हो रहा। अगर इसकी हम आरजीबी वैल्यू देखें तो यहाँ पे आप कहेंगे कि देखो भाई पूरी तरीके से जो हमने रिमूव किया था वो यहाँ से आ गया, बट एज ऑफ now ये पूरी तरीके से यहाँ पे लुमिनेंस वैल्यू मैच हो रही है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वापस से डिस्प्ले के लिए एक सेचुरेशन नोड लें। यहाँ से सेचुरेशन की वैल्यू को आप डाउन कर दें तो यहाँ पे डिस्पिलिंग हो गई है। अब इसके डिस्प्ले में इसके डिस्प्ले में भी डिफरेंस है, ओके, ऐसा कुछ। और अच्छे बाल, एक एक बाल अभी क्लियर होके दिख रहे हैं, ओके। अब एक चीज और है, मैं जिसलिए आपको बोल रहा था कि यहाँ पे लुमिनेंस चैनल में चेंज नहीं होने चाहिए, अभी भी चेंज हो रहा है। तो इसके लिए क्या करते हैं, वाइप लेते हैं। अभी भी एक grade node लेता हूं और मैं सिर्फ और सिर्फ इस वाले पार्ट को मैच करने की कोशिश करूंगा। तो मल्टीप्लाई लेता हूं, डार्क करता हूं, ओके। तो ऑलमोस्ट ये हमारा मैच होके आ गया है, almost, not hundred percent but almost match हो गया। अभी इसकी आरजीबी वैल्यू देखते हैं, वन then to. अभी देखेंगे लुमिनेंस का जो चेंजेस था वो खत्म हो गया है और जो हमारा प्रोसीजर है वो सेम है, आउटपुट भी नियर बाय मिल रहा है। तो इसका रीज़न ओनली यही है कि हम जो है यहाँ पे लुमिनेंस वैल्यू उसको मैच करवा पाए। यहाँ से वापस से आते हैं, अपने आउटपुट पे नज़र डालते हैं तो कुछ इस तरीके का हमें आउटपुट मिल गया है। अब एक चीज़ और है, इसमें हम थोड़ा सा और नेचुरल और अच्छा लुक देने के लिए कैसे काम कर सकते हैं। बाय, बाय द वे हम यहाँ पे हमारा डार्क बैकग्राउंड है इसलिए ज़्यादा ज़रूरत नहीं, बट एक प्रोसीजर आपको समझना जरूर है। तो एक देखिए वापस से एक मर्ज नोड लेता हूँ, शिफ्ट एक्स करें, इस मर्ज की वैल्यू को मैं यहाँ से अटैच कर देता हूँ अपने बैकग्राउंड से। बैकग्राउंड यूज कर रहा हूँ मैं अभी, अब एक चीज़ देख पाएंगे, वन प्रेस करता हूँ, टू प्रेस कर सकता हूँ। तो यहाँ से डायरेक्टली ये देख रहे हैं, अगर इसको मैं यहाँ से कन्वर्ट कर दूं एक मल्टीप्लाई मेथड में, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, थोड़ा सा आज वैल्यू को इंक्रीज करें तो आपको एक ऐसा आउटपुट मिल जाएगा। ओके, तो इसकी जो एजेस हैं बैकग्राउंड से हम थोड़ा सा रेफरेंस लेके यहाँ पे डाल सकते हैं। वन और टू प्रेस करेंगे तो एक बेसिक बहुत माइनर चेंज हो रहा। मैं आपको बोल रहा था डार्क बैकग्राउंड है इसलिए नहीं होता, या अगर यहाँ पे हाईलाइट्स होता तो आपको बहुत सारी यहाँ पे ज़रूरत पड़ जाती। तो देखिए एक बेसिक सी जो रिक्वायरमेंट थी हमारे कॉम्प की यहाँ पे कंप्लीट होके आ गई है। अब ये मेरा बैकग्राउंड है, ये मेरा डीस्पिलिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। ओके, डीस्पिलिंग का प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो गया, बट एक इशू, छोटा सा इशू हमें यहाँ पे क्रिएट हो रहा, और वो इशू क्या क्रिएट हो रहा है वो मैं आपको दिखाता हूँ। जो यहाँ पे आपको दिख रहा ना चेंजेस, इनको अगर आप रिकवर करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। अब ये वाले चेंजेस मैं नहीं चाहता हूँ इंटरनल हो, तो क्योंकि काफ़ी सारे चेंजेस यहाँ पे दिख रहे हैं, यहाँ पे नहीं नज़र आ रहा है। जब मैं इन दोनों को डिफरेंस करता हूँ तो आप देखिए कितना सारा आपके शॉट में चेंजेस करेक्टर के ऊपर हो रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि इनको मैं ना करूँ, तो इसके लिए सिंपल वापस से मेथड वही यूज करेंगे। ये वाला मैंने लिया था, ये मेरे पास क्या है, Primatte वाला ये एक अल्फा है। अब इस अल्फा को अगर नज़र एक बार डालें तो ये कुछ ऐसा हार्ड अल्फा है, तो मैं इसका यूज कर सकता हूँ कैसे, एक की मिक्स लें। अब की मिक्स का पाइपलाइन आपको पता है, बी पाइप यहाँ पे आएगा, अल्फा का यहाँ पे आ जाएगा, ए पाइप हमारा ओरिजिनल में जाएगा, ओरिजिनल हमारा ये वाला है। अब इसको अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा सेट कर लें कैसे रखना है। अब देखिए यहाँ देखिए क्या हो रहा है। अब इसको यहाँ पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे नहीं तो यहाँ पे और बेस्ट रहेगा। जस्ट की मिक्स के नीचे इसको की लाइट के नीचे कर लें और डिफरेंस यहाँ पे रखते हैं। अभी देखिए मैं आपको एक यहाँ पे दिखाता हूँ, अभी डिफरेंस कैसा दिख रहा है आपको, ये मेरा डिफरेंस दिख रहा। अगर इसी को मैं यहाँ से कनेक्ट करता हूँ तो ये पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगा।
तो जो ये आउटपुट है, हमें एक आउटपुट ऐसा कुछ लेके आ गए हैं हम। ओके, तो आज का ट्यूटोरियल जो हमने देखा बिफोर एंड आफ्टर, अगर एक बार वाइप करके यहाँ पे नजर डालें तो ऐसा कुछ आप देख सकते हैं। आप एक चीज़ देख पाएंगे, छोटे-छोटे जो फ्रिंजेस थे, छोटे-छोटे जो वर्क थे, यहाँ पे इन छोटी-छोटी चीज़ों को भी हमने मेंटेन किया। सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बताई हैं आपको कैसे आप इस तरीके का keying कर ले सकते, keying करके ला सकते हैं। तो अगर टाइम की बात करें तो हमने टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लिया, बट एक शॉट को बनाने के लिए जितना टाइम चाहिए उतना टाइम भी नहीं लिया है। तो इसमें कुछ मिस्टेक्स हो सकती हैं। ये जस्ट बेसिक एक कॉम्पिंग की स्टार्टिंग है, जब आप कॉम्प करना स्टार्ट कर सकते हैं तो ऐसा कुछ आप लेके आ सकते हैं। I hope कि जो ये आज का वीडियो है आपके लिए काफ़ी कुछ हेल्पफुल रहा होगा। आपने कई सारे नए टिप्स एंड ट्रिक्स, नए नोट्स सीखे होंगे इस ट्यूटोरियल में। तो आज के लिए इतना ही, मिलेगा अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, ख्याल रखें।